आज के इस video में मैं आपको ये बताऊंगी कि आप बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और स्पाइसी Manchurian आपके घर पे किस तरीके से बना सकते हो, और भी bina ajinomoto. Ajinomoto नमक की मैं बात करूँ तो वो एक तरीके का नमक है जो कि ज़्यादा करके सभी चाइनीज़ फूड में डाला जाता है उसका टेस्ट बढ़ाने के लिए, लेकिन वो हमारे हेल्थ के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता है। लेकिन आज की इस video में मैं आपको इसे इस तरीके से बनाना बताऊंगी कि ये टेस्ट में तो बिल्कुल बेस्ट होगा, वो भी हम उस नमक का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो वो कैसे, आप इस video को देखिए। बिना लेट किए अब मैं इस video को स्टार्ट करती हूँ। आप देख सकते हो सबसे पहले आपको लहसुन मिर्ची अदरक को मिक्सी में पीस लेना है। आप देख सकते हो ये पीस के हो गया। अब हम नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हो मैंने इसके लिए पत्ता गोभी लिया है, तो पत्ता गोभी को आपको थोड़ा सा बारीक ही कट कर लेना है। इसके अंदर मैं सबसे पहले प्याज डालने वाली हूँ। जी हाँ, बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसका इसके अंदर। अब मैं इसके अंदर लहसुन मिर्ची अदरक का पेस्ट जो हमने पीस लिया था, अब इसके अंदर मैं मैदा डालने वाली हूँ। जी हाँ, आपको मैदा आप देख सकते हो, वैसे मैंने यहाँ पे एक कटोरी मैदा लिया तो मैं थोड़ा सा बचा ले रही हूँ, अगर हमें लगेगा तो हम और ले लेंगे। अब आप देख सकते हो ये है अरारोट कॉर्न स्टार्च। अगर मैं इसके मेज़रमेंट की बात करूँ तो ये अगर आप एक कप मैदा ले रहे हो तो आपको आधा कप अरारोट लेना है, आधा कप कॉर्न स्टार्च लेना है। जी हाँ, ये तो इसके मेज़रमेंट की बात हो गई। अब आप देख सकते हो अब मैं इसके अंदर जीरा डाल रही हूँ आधे चम्मच से कम। ये थोड़ा सा गरम मसाला है, ये फूड कलर है, रेड फूड कलर, और ये नमक है, ये नॉर्मल नमक है जो हम घर पे इस्तेमाल करते हैं। तो आपको इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। आप देख सकते हो ये तो मिक्स हो गया है। तो आपको इसके अंदर वैसे ज़्यादा पानी नहीं लगता है और आपको ज़्यादा पानी डालना भी नहीं है। तो आप देख सकते हो इसलिए मैं इसके अंदर बहुत ही कम पानी का इस्तेमाल करने वाली हूँ, क्योंकि गोभी के अंदर खुद ही पानी होता है। अब आप देख सकते हो मिक्स करने के बाद ये कुछ इस तरीके से दिखेगा। तो पानी ज़रूरत के हिसाब से आपको डालना है। तो आप देख सकते हो मैंने पाँच चम्मच के करीब पानी डाला है। अब आपको थोड़ा ताकत लगाते हुए आपको आपके हाथों से इसे इस तरीके से कर लेना है। और आप देखोगे कि जब आप इसे कुछ तीन से चार मिनट जब आप इसे करोगे तो वो खुद ही पानी रिलीज़ हो जाता है पत्ता गोभी में से। आपको इसे इस तरीके से करते रहना। कोई कोई पत्ता गोभी कम पानी छोड़ता है और कोई कोई ज़्यादा। आप देख सकते हो ये रेडी है और मैंने इसके अंदर बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं किया था और ये बस इसी तरीके से तैयार होना चाहिए। इससे हमारा Manchurian बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनता है। अब मैं इसके अंदर थोड़ा सा आ, ये राइस फ्लावर है, चावल का आटा, तो ये एक चम्मच में डाल रही हूँ, बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आप चाहते हो कि Manchurian थोड़ा ज़्यादा क्रिस्पी बने तो आप डालें, अदरवाइज़ आप इसे स्किप कर सकते हो। वैसे भी Manchurian क्रिस्पी बनेगा ही, लेकिन ये डालने से थोड़ा ज़्यादा बन जाएगा क्रिस्पी।
अब आप देख सकते हो तैयार है। अब हम स्लरी बनाते हैं। सबसे पहले हम उसकी chutney बनाने वाले हैं। तो मैं दो चम्मच अरारोट ले रही हूँ। अब इसके अंदर आपको पानी डाल के अच्छी तरीके से बस इसे मिक्स कर लेना है। अब आप देख सकते हो तेल गरम हो गया। तेल गरम होते ही इसके अंदर मैं लहसुन मिर्च अदरक का जो पेस्ट था वो मैंने डाल दी और वो डालते ही आपको इसके अंदर अब प्याज डाल देना है। 10 से 15 सेकेंड होते ही आपको इसे एक बार चला लेना है। और अब मैं इसके अंदर रेड चिल्ली सॉस डाल दे रही हूँ एक चम्मच के करीब, और ये सोया सॉस है। रेड चिल्ली सॉस की जगह पे आप टमाटो केचप का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब मैं इसके अंदर फूड कलर डाल दे रही हूँ थोड़ा सा, और ये अरारोट की स्लरी आपको चलाते हुए डालना है। और आप इसे जैसे ही डालोगे आपको इसके अंदर तुरंत पानी डाल के इसे चलाते रहना, अदरवाइज़ वो परफेक्ट chutney नहीं बनती है हमारी। वैसे आप इसे Manchurian के साथ बनाओगे तो आपको अच्छे लगेगा। अगर आपको चाइनीज़ भेल खाना है तो उसके लिए मैंने एक वीडियो पहले से अपलोड करके रखी है। उसकी chutney मैंने बहुत डिफरेंस वे में बनाई है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। इवन उसके अंदर भी मैंने ajinomoto का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं किया। अगर आपको वो वीडियो देखनी होगी तो आप डिस्क्रिप्शन में से लिंक मैं दे दूँगी, तो आप उस वीडियो को देख सकते हो। देख सकते हो हमारी chutney रेडी हो गई और इसकी थिकनेस बढ़ जाती है जैसे ये पकने लगता है। अब मैं इसके अंदर टेस्ट के हिसाब से नमक डाल दे रही हूँ और chutney जैसे ही पकने लगे आपको गैस के फ्लेम को बंद कर देना है। इस बात का आप ध्यान रखिए कि आप अरारोट का इस्तेमाल ज़्यादा मत करिए। अगर आप ज़्यादा इस्तेमाल करोगे तो वो बहुत ही ज़्यादा थिक हो जाएगी ठंडी होने के बाद। अब हम नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं। अब आप देख सकते हो मैंने कढ़ाई ली है। अब हम Manchurian को फ्राई करने वाले हैं। तो मैंने मस्टर्ड ऑयल यूज़ की हूँ, आप कोई भी ऑयल यूज़ करिए। मेरे घर पे मोस्टली यही ऑयल यूज़ करते हैं, तो मैं सभी रेसिपीज़ में मोस्टली यही ऑयल यूज़ करती हूँ। तो आप देख सकते हो तेल जैसे ही गर्म हो जाए आपको इसके अंदर Manchurian डालना है। और इस बात का आपको ध्यान रखना है कि गैस का फ्लेम मीडियम पे हो। जी हाँ, अगर गैस का फ्लेम मीडियम पे होगा तो Manchurian अच्छे से अंदर से भी हो जाएगा। आपको बस इसी तरीके से सभी Manchurian को डाल देना है। Manchurian बॉल आप ज़्यादा बड़े साइज़ में मत बनाइए, ट्राई कीजिए कि आप उसे मीडियम साइज़ में ही रखिए। आप देख सकते हो जितना Manchurian बॉल बन सके आप इसके अंदर डाल दीजिए। अब आप देख सकते हो अब आपको एक मिनट का इंतज़ार करना है। एक मिनट होते ही आपको इसको पलट लेना है। पलटने के बाद आपको फिर से इसे एक मिनट होने देना है मीडियम फ्लेम पे। आप देख सकते हो एक मिनट हो गया। अब आपको गैस के फ्लेम को हाई कर देना है और आपको ये स्टेप करना है जो मैं कर रही हूँ। ये स्टेप करने से Manchurian बाहर से ज़्यादा क्रिस्पी होता है और वो अंदर से पक जाता है अच्छी तरीके से। ये आपको ज़्यादा नहीं, सिर्फ घड़ी देख के आधे मिनट के करीब करना है, लेकिन गैस का फ्लेम हाई होना चाहिए।
आप देख सकते हो Manchurian हमारा रेडी हो गया और ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी है। अब मैं सेम सेकंड बैच भी इसी तरीके से बना लेती हूँ जो Manchurian बच गया है। आपको प्रोसेस सेम वही रखना है। हमारा ये Manchurian भी रेडी हो गया। अब मैं इसकी प्लेटिंग करके आपको दिखाती हूँ। आप देख सकते हो मैंने इसकी प्लेटिंग कर ली और ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी है। आप इसकी आवाज़ सुन सकते हो कि ये कितना ज़्यादा क्रिस्पी बना है और ये अंदर से भी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी है और ये टेस्ट में कैसा बना है वो तो आपको आपके घर पे बनाओगे आप तो आपको पता चल जाएगा। और ऐसे वीडियोस के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। इसके पहले वैसे मैंने एक वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ Manchurian की, लेकिन उसकी एडिटिंग अच्छी नहीं होने की वजह से मैंने इस वीडियो को फिर से अपलोड किया है कुछ चेंजेस करके। एंड आप भी इसे ट्राई कीजिए। Thanks for watching, bye bye, take care.